Hello guys, welcome back to my channel diamond super study classes. Myself Abhishek Maurya. और आप लोगों का जैसा कि मैंने बताया था कि Class-12 का Narration मतलब कि direct and indirect speech मैं स्टार्ट कर दूंगा, तो बस वही आज का दिन यो आ गया है और ये हमारा direct and indirect speech start होने जा रहा है। और आज हम इसके बारे में इंट्रोडक्शन देंगे, आप लोगों को बताएंगे कि क्या होता है आखिरकार Narration. हालांकि बहुत से लोगों को Narration इतनी जल्दी समझ में नहीं आता है, तो आप लोगों को एकदम अच्छे से समझ में आएगा। सिर्फ आप लोग थोड़ा सा कंसंट्रेशन बनाइएगा और माइंड यहाँ पर लगाइएगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और हमने देख ले देख लेते हैं। सबसे पहले तो मैंने आप यहाँ पर डाल दिया है Narration, Narration मैंने डाल दिया, मेन हेडिंग होती है। उसके बाद देख लीजिए हमने इनके दो नाम और लिख दिए हैं, क्या लिख दिए हैं, direct and indirect speech. Okay, और उसके बाद देख लीजिए the direct and indirect forms of narration, मतलब कि इसके तीन नाम हमने लिख दिए यहाँ पर, narration, direct and indirect speech, the direct and indirect forms of narration. Okay, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं और इसको आप लोग एकदम अच्छे से नोट कर लीजिएगा, है ना। तो चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं और यहाँ पर Narration की हेडिंग डाल देते हैं। सबसे पहले Narration हम पढ़ेंगे, इसके बारे में इसको पता करेंगे आखिरकार क्या होता है। तो जैसा कि इसकी हम डिफिनेशन यहाँ पर लिखते हैं, Narration इज द, चलिए यहाँ पर Narration की डिफिनेशन लिख देते हैं। Narration is the is the use of, narration is the use of uh, use of a use of a written a written written or spoken written or spoken written or spoken commentary written or spoken commentary, okay, commentary uh, commentary to convey commentary to convey. एक बार डेफिनेशन आप लोगों को लिख के दिखा देते हैं, तब आप लोगों को अच्छे से यहाँ तक समझ में आएगा। A story to an audience, a a story to an audience, on an audience. Okay, तो देख लीजिए यहाँ पर इसकी हमने डिफिनेशन यहाँ तक लिख दिया। Narration is the use of a written or spoken commentary to convey a story to an audience. अब आप लोगों को English में समझ में नहीं आ रहा होगा कि मतलब आखिरकार ये है क्या चीज, तो इसको हम बता देते हैं कि Narration, जो Narration होता है उसका उपयोग किसमें किया जाता है, आर रिटन मतलब लिखित, आर स्पोकन अथवा बोलने में, कमेंट्री मतलब कमेंट्री होता है ना, जब कोई किसी के बारे में कमेंट करते हैं, है ना, तो वही कमेंट्री कहते हैं उसको। आप लोगों ने मैच में क्रिकेट में देखा होगा कमेंट्री करते हैं, वहां पर कमेंटेटर होते हैं, ठीक है। To convey a story to an audience मतलब कि अपनी जो एक कहानी है उसको किसी भी श्रोतागण, जो ऑडियंस होती है, जो श्रोतागण होती है, जो हमारे सामने लोग बैठे होते हैं, जो सुनने वाले होते हैं, उनको हम एक स्टोरी के रूप में अगर कमेंट्री करके जो बताते हैं तो उसे ही हम क्या कहते हैं, Narration कहते हैं। उसे क्या कहते हैं हम, Narration कहते हैं, ठीक है।
तो अब देखिए यहाँ तक आप लोगों को समझ में आया होगा, लेकिन अब हम इनके सिनोनिम्स बताते हैं तब आप लोगों को एकदम अच्छे से बारीकी से समझ में आ जाएगा। तो इसके देख लीजिए मतलब कि सिनोनिम्स क्या होते हैं इसके, किसके, Narration के। इसके Narration के अदर सिनोनिम्स देख लीजिए यहाँ पर, तब आप लोगों को समझ में ज्यादा आएगा। तो सबसे पहला सिनोनिम इसका होगा स्पीच। पहला क्या होगा, स्पीच। भैया एकदम अच्छे से याद करिएगा, ध्यान से पढ़िएगा तभी समझ में आएगा, और एकदम यूनिक चीजें हम लेकर आ रहे हैं, ठीक है। स्पीच हो जाएगा, कन्वर्सेशन हो जाएगा, कन्वर्सेशन हो जाएगा, ओके, स्पीच हो जाएगा, कन्वर्सेशन हो जाएगा, और इसका हो जाएगा स्टेटमेंट, और क्या हो जाएगा, स्टेटमेंट हो जाएगा, ठीक है। तो देख लीजिए यहां पर हमने तीन सिनोनिम इनके बताए हैं। सबसे पहला बताया हमने स्पीच और कन्वर्सेशन, उसके बाद स्टेटमेंट बताया हमने, ठीक है। तो यहां तक अब इनके हम अर्थ बताते हैं। जो स्पीच का मतलब क्या होता है आप लोगों को हो सकता है पता है कि भाषण होता है। स्पीच का मतलब क्या होता है, भाषण होता है। कन्वर्सेशन का मतलब होता है देखिए बातचीत करना। कन्वर्सेशन का मतलब क्या होता है, बातचीत करना, है ना। और ये स्टेटमेंट का मतलब होता है कथन। स्टेटमेंट का मतलब क्या होता है, कथन होता है, ठीक है। तो अब इनके बारे में मतलब जो यहाँ पर हिंदी में हमने देखा तो थोड़ा बहुत हमको अच्छे से समझ में आ रहा होगा कि ये Narration क्या है। क्या है, जैसा यहाँ पर स्पीच, भाषण, कन्वर्सेशन, बातचीत और स्टेटमेंट कथन है ना। तो इसमें होगा क्या, मतलब कि दो व्यक्ति होंगे या दो से ज्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है, दो होंगे या दो से ज्यादा होंगे। होगा क्या सिस्टम इसमें कि एक जो यहाँ पर्सन होगा वो कुछ बोलेगा, वो कुछ क्या होगा, भाषण देगा, कथन कहेगा, बातचीत करेगा। वो भी किससे, यहाँ पर ये जो दो से तीन, चार लोग, पांच लोग, छह लोग, जितने भी हों, सौ लोग, दो सौ लोग, हजार लोग, ठीक है। तो ये जो भी बोलेगा, अगर ये लोग जो चीज सुन रहे हैं तो इसे ही हम क्या कहते हैं, Narration कहते हैं, ठीक है। इसे ही क्या कहते हैं, Narration. तो यही हो गया हमारा भाषण देना, या फिर कोई कथन अगर कह दे तो कोई सुने, और या फिर इन दोनों में बातचीत अगर हो तो ये हमारा Narration हो जाएगा। आया समझ में आप लोगों को एकदम अच्छे से? तो यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी। अब हम इनके चलेंगे टाइप्स पर, ठीक है। अब Narration के टाइप्स पर चलेंगे। हालांकि यहां पर आप लोगों ने देख लिए होंगे, बस इन्हीं को दोनों को पढ़ना है हम लोगों को डिटेल में, ठीक है। तो चलिए आगे हम स्टार्ट करते हैं।
ये आप लोग डिफिनेशन नोट कर लीजिएगा। ओके, तो नेक्स्ट इनके टाइप्स, तो there are a two types, there are two types of narration. यहां पर लिख दे रहे हैं, there are, there are two, two types of, there are two types of narration, there are two types of narration. तो पहला इसका देखिए क्या होगा, Direct narration. पहला क्या होगा, Direct narration, ठीक है, या फिर इसको हम लोग Direct Speech भी कह सकते हैं, Direct Speech भी कह सकते हैं। दूसरा इसका है indirect, दूसरा क्या है, indirect narration, indirect narration या फिर स्पीच भी कह सकते हैं, indirect narration या फिर स्पीच भी कह सकते हैं। ओके, तो ये देखिए अब यहाँ पर डायरेक्ट का मतलब क्या होता है, प्रत्यक्ष। डायरेक्ट का मतलब क्या होता है, प्रत्यक्ष, ठीक है। डायरेक्ट का मतलब होता है प्रत्यक्ष और indirect का मतलब होता है अप्रत्यक्ष। indirect का मतलब क्या होता है, अप्रत्यक्ष होता है, ठीक है। तो यहां तक आप चलिए समझ में, अब हम इनकी डेफिनेशन समझते हैं, इनको आराम से एकदम अच्छे से समझते हैं इनके बारे में, है ना। तो सबसे पहला वाला हम नहीं रेज करते हैं और इसको हम इरेज किए दे रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हमको पहला वाला समझना है, डायरेक्ट को समझना है। डायरेक्ट का मतलब क्या होता है, प्रत्यक्ष, है ना। डायरेक्ट का मतलब क्या होता है, प्रत्यक्ष। तो देखिए यहाँ पर suppose that A and B दो लोग हैं, सपोज करिए ए एंड बी दो लोग हैं और ये दोनों लोग क्या कर रहे हैं, आपस में बात कर रहे हैं। ये दोनों लोग क्या कर रहे हैं, आपस में बातचीत कर रहे हैं। तो ये देखिए ये क्या होगा, जब आमने सामने हो रहे हैं, ठीक है, यहां पर एक ही ऑप्शन रहेगा कि जब आमने सामने होंगे तभी बातचीत हो सकती है और अदर कोई ऑप्शन नहीं है, कॉलिंग या फिर कोई माध्यम नहीं है, ठीक है। तो यहां पर जब आमने सामने है तो इसका मतलब ये क्या है, प्रत्यक्ष है, और जब बातचीत कर रहे हैं तो ये क्या हो जाएगा, Narration हो जाएगा, और ये जब प्रत्यक्ष है तो ये Direct narration हो जाएगा। ओके, ये क्या हो जाएगा, Direct narration हो जाएगा। समझ में आया ना। अब देखिए इनका एग्जाम्पल, हालांकि आप लोग Class 12th में हैं, आप लोगों को इतना बारीकी से बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप लोग इनके एग्जाम्पल्स देखे होंगे पहले से। ओके, तो यहां पर इसका एग्जाम्पल हमें आप लोगों को लिखते दे रहे हैं, सुरेश, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखते हैं, सेड टू वर्ब लिखते हैं, सेड टू मी ऑब्जेक्ट लिखते हैं, कॉमा लगाते हैं, इन्वर्टेड कॉमा लगाते हैं, है ना। तो यहां पर क्या होगा, I am, I am playing, I am playing, okay.
I am playing, मैं खेल रहा हूं, ठीक है। तो अब देखिए यहां पर हो क्या रहा है कि सुरेश ने मुझसे कहा, इसका मतलब क्या होगा कि सुरेश ने मुझसे कहा, क्या कहा कि I am playing, मैं खेल रहा हूं। तो ये सुरेश और ये मैं हूं, है ना, तो ये इनसे कह रहे हैं और ये सुन रहे हैं, ठीक है। तो ये जब इनसे जो कह रहे हैं यहां पर लिखा हुआ है, ओके। तो ये क्या हो जाएगा हमारा Direct Narration हो जाएगा। समझ में आया, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब Indirect Narration पर चलते हैं और उसको समझते हैं। हाँ एक बात और, इसकी डिफिनेशन हम लोग अच्छे से समझ लेते हैं थोड़ा सा, क्या कि वक्ता के द्वारा, वक्ता इसमें मतलब कि ये वक्ता हो जाएगा बोलने वाला, ठीक है। वक्ता के द्वारा कही गई बात को ज्यों का त्यों कह देना या सुन लेना क्या हो जाएगा हमारा Direct Speech कहलाएगा, ओके। ये Direct Speech हो गया। चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं, Indirect Speech पर समझते हैं वो क्या होगा। तो दूसरा हमारा है indirect, indirect narration है, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, अप्रत्यक्ष कथन। अब देखिए यहाँ पर हमने ए एंड बी दो लोग थे, ठीक है, लेकिन इनडायरेक्ट में क्या हो जाएगा, तीन लोग हो जाएंगे। इसमें क्या हो जाएगा, तीन लोग हो जाएंगे, A and B and C हो जाएंगे, ठीक है। तो होगा क्या, जैसा कि अभी Direct Speech में जो हुआ था, इन्होंने बातचीत करके दोनों लोगों ने हो गया था, ठीक है, डायरेक्ट हो गया था। अब इसमें होगा क्या, इसमें एक लोग सामने नहीं होंगे, मतलब कि जब डायरेक्ट वाला हो जाएगा तो ये तीनों लोग आपस में साथ साथ कभी नहीं मिल सकते हैं, ओके, आपस में कभी नहीं मिलेंगे, ये अलग ही रहेंगे। अब होना क्या है कि अगर ए को अपनी बात कुछ बी से, वो सी से कहनी है, किससे कहनी है, सी से कहनी है, तो जरा यहां पर देखिए कि अगर देखा जाए कि ए और सी की दूरी बहुत है, है ना, मान लीजिए ये दूर दूर हैं और इनकी जो बी और सी की दूरी पास पास में है, मतलब ये दोनों लोग पास में हैं और ये बी के भी पास में है, ठीक है। तो अगर इनको अपनी बात इनसे कुछ कहनी है तो ये क्या करेंगे कि ये इनको नहीं जाकर बताएंगे, ये जाकर इनको बता देंगे, ये बी को बताएंगे, ओके। मतलब कि बात कहनी क्या, यहां पर इनके बारे में बुराई करनी थी, सी के बारे में क्या करना था, बुराई करनी थी, ओके। तो अब देखिए यहां पर जब बी ने इनके बारे में ये चीज सुना कि ये ए इनके बारे में ऐसा कह रहे हैं, तो ये तुरंत ये जब निकले यहां से, ये भी निकले, जैसे ये निकले तुरंत ये निकले साथ में, ठीक है। और ये पहुंचे कहाँ, सी के पास में पहुंचे, ये सी के पास में पहुंचे और जो कुछ इन्होंने बताया था, जो कुछ इन्होंने बताया था ये उसमें क्या किए, मिर्चा लगा दिए, मतलब कि इसमें मिर्च पाउडर जितना भी जो चीज होता है एकदम गबड़ गुसेर कर दिए, एकदम मतलब क्या हुआ, मिक्स कर दिए, ठीक है, तड़कता भड़कता बना दिए और इनको जाकर बता दिए, ठीक है। मतलब क्या किए, फेर बदल कर दिया इन्होंने।
क्या किया इन्होंने, फेर बदल कर दिया। और तब क्या हुआ कि ये जब सुना कि इन्होंने, इन्होंने हमारे बारे में ऐसा कहा है, तो आप लोग समझ सकते हैं कि अगर थोड़ा सा भी आग को अगर कुरेदा जाता है तो लपट ऊपर तक उठती है, तो वैसा ही फिर आगे जो होगा वो आप लोग समझ लीजिएगा। ओके, तो यहाँ तक आप लोगों को समझ में आया होगा। मतलब कि इसमें क्या होगा कि दो लोग साथ में होंगे, दो लोग क्या होंगे, साथ में होंगे। अब इसकी डिफिनेशन जरा सुनिए कि वक्ता के द्वारा कहे गए शब्दों को, वक्ता के द्वारा कहे गए शब्दों को ज्यों का त्यों ना कह के, ज्यों का त्यों ना कह के उसमें फेर बदल कर कर दूसरे को बताना indirect speech कहलाता है। वो मिर्ची पाउडर फेर बदल करने वाला वही चीज होता है। समझ में आया कि नहीं? जैसे मतलब कि वक्ता ने कहा था सेम वैसे ही नहीं करना है, उसमें थोड़ा सा बदलाव करके किसी दूसरे को बताना है, वह indirect speech कहला जाएगा, अप्रत्यक्ष कथन कहलाएगा। ठीक है, तो मतलब कि दोनों लोग साथ में नहीं है, अप्रत्यक्ष हैं, इधर उधर हैं, समझ रहे हैं कि नहीं? लेकिन क्या हुआ कि ए वहां तक पहुंचा भी नहीं, लेकिन बी मतलब कि ए की बात वहां तक पहुंच गई, तो ये अप्रत्यक्ष कथन हो गया। अब इसका एग्जाम्पल के तौर पे हम समझते हैं, जैसा कि अभी हमने लिखा था सुरेश सेड टू मी, तो इसी को हम चेंज करेंगे। आप लोगों को सिस्टम क्या होगा कि एक डायरेक्ट का सेंटेंस दिया जाएगा, indirect में।
जी हाँ, तो
गाइस <laughs> क्या हुआ कि लाइट चली गई और मौसम भी गड़बड़ है, लेकिन मैंने सोचा कि video जरूर बना लिया जाए, क्योंकि अगर video थोड़ा सा बनाई नहीं जाएगी तो पोस्ट नहीं होगी, क्योंकि एक, एक दो मिनट की बात है। ठीक है, तो आप लोग थोड़ा सा प्रॉब्लम समझिएगा। जैसा कि इसका एग्जाम्पल मैंने बताया था अभी सुरेश वाला है ना डायरेक्ट में, तो उसी को हम लोग चेंज करेंगे, इनडायरेक्ट में हम लोग बदलेंगे। ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा, यहाँ पर सुरेश हो जाएगा, ऑब्जेक्ट में कुछ नहीं बोलेंगे, सेट टू जो लिखा हुआ था उसको हम टोल्ड में चेंज कर देंगे। ठीक है, टोल्ड में चेंज किया जाएगा, और मी से कुछ नहीं बोलेंगे, मी को वैसे लिखा जाएगा, और कामा इन्वर्टेड कामा को हटाकर क्या लगा देंगे हम, दैट लगा देंगे। कॉमा इन्वर्टेड कामा हटाकर क्या लिख लिख देंगे, दैट। उसके बाद देख लीजिए जो आई होगा वो चेंज होगा सुरेश के हिसाब से, तो यहाँ पर आ जाएगा इसका प्रोनाउन ही आ जाएगा, क्या आ जाएगा, ही। उसके बाद देख लीजिए वहां पर I am लिखा हुआ था, मतलब प्रेजेंट कंटिन्यूअस था, ये पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा वाज, क्या हो जाएगा, वाज, और हो जाएगा प्लेइंग, क्या हो जाएगा, वाज और प्लेइंग हो जाएगा। ठीक है, तो देख लीजिए यहाँ पर इसका एक इनडायरेक्ट का एग्जाम्पल हो गया। और बस यहीं तक video रोकते हैं, क्योंकि आप लोग समझ ही रहे होंगे कि लाइट चली गई और बहुत ही इमरजेंसी में बना रहे हैं टार्च वार्च जलाकर। ठीक है, तो जैसा कि यहाँ तक एकदम अच्छे समझ में आ गया होगा, मैंने इसका इंट्रोडक्शन बता दिया है आप लोगों को। और अगर आप लोगों को यहाँ पर एकदम मतलब कि अगर कोई दिक्कत है आप लोगों को तो मुझको कमेंट के माध्यम से बताइएगा, मैं आप लोगों को उसकी मतलब कि जो भी समस्या होगी उसको मैं प्रॉब्लम को सही करूंगा। ठीक है, और हाँ एक बात और कि अगर इसको इसके नोट्स चाहिए तो मुझको कमेंट करके बताइएगा, मैं इसके नोट्स भी प्रोवाइड कराऊंगा आप लोगों को। और जो भी चीज़ें होंगी मैं आप लोगों को एकदम अच्छे से बारीकी से समझाऊंगा, ठीक है। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मतलब कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और इस video को एक बार लाइक जरूर कर दीजिए, लाइक करना मत भूलिएगा, ओके। और इन अपने मित्रों तक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ओके, चलते हैं, धन्यवाद।